नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं Omg Bihari. इस video में बिहार और झारखंड के कोरोना वायरस अपडेट्स। झारखंड में कोरोना से दूसरी मौत, हिंद पीढ़ी के बुजुर्ग ने रिम्स में दम तोड़ा, पत्नी और दो बेटे भी हैं कोरोना पॉजिटिव। राजधानी Ranchi के हिंदपीढ़ी इलाके में रहने वाले 60 वर्षीय कोविड 19 मरीज की रविवार को सुबह 9 बजे रिम्स Ranchi में मौत हो गई। दो दिन से इस मरीज की हालत गंभीर थी, उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था। हिंदपीढ़ी के इस मरीज की मौत के साथ ही प्रदेश में कोरोना वायरस के संक्रमण से मरने वालों की संख्या दो हो गई है। 6 अप्रैल 2020 को कोरोना संक्रमण की पुष्टि होने के बाद उन्हें रिम्स में उसकी पत्नी दो बच्चों के साथ भर्ती कराया गया था। 9 अप्रैल को उसकी हालत बिगड़ने लगी, उसके बाद वे वेंटिलेटर पर थे। 12 अप्रैल को सुबह 9 बजे उन्होंने दम तोड़ा। रविवार को झारखंड में बानवे बानवे लोगों की रिपोर्ट आई, जिसमें कोई पॉजिटिव केस नहीं था। हालांकि इसके पहले शुक्रवार की देर रात जो रिपोर्ट आई थी उसमें तीन लोग कोविड 19 से संक्रमित पाए गए थे। इसमें गिरिडीह जिला के Koderma में एक, हजारीबाग के विष्णुगढ़ में एक और Ranchi के हिंदपीढ़ी में एक मरीज में संक्रमण पाया गया था। झारखंड में कोरोना वायरस की संक्रमण का केंद्र बन चुके हिंदपीढ़ी में स्थिति खतरनाक होने के बावजूद लोग लॉकडाउन की धज्जियां उड़ा रहे हैं, पुलिस को चुनौती दे रहे हैं। प्रदेश में अब तक सत्रह केस सामने आ चुके हैं। इनमें आठ हिंदपीढ़ी, छः बोकारो, दो हजारीबाग और एक Koderma के मरीज हैं और बोकारो एवं हिंदपीढ़ी में एक एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है। हिंदपीढ़ी निवासी चौदह वर्षीय बच्ची की शनिवार को रिम्स के कोविड 19 अस्पताल में मौत हो गई। रिम्स प्रबंधन के अनुसार बच्ची किडनी की मरीज थी, उसे रिम्स के शिशु विभाग में भर्ती किया गया। दिन के लगभग 11 बजे उसे डायलिसिस के लिए ट्रॉमा सेंटर में बने कोविड 19 अस्पताल में लाया गया। दोपहर 12:45 में उसकी मौत हो गई। उसे संदिग्ध मानते हुए सैंपल जांच के लिए गई। झारखंड Ranchi के Sukhdeonagar थाना क्षेत्र के एक कोरोना संदिग्ध मिला है। Sukhdeonagar थाना क्षेत्र में हनुमान नगर से एक 60 वर्षीय शख्स को स्थानीय लोगों की सूचना पर पुलिस और कोविड टीम खेलगांव स्थित क्वारंटाइन सेंटर ले गई। मिली जानकारी के अनुसार वृद्ध का तिलिया का ट्रेवल हिस्ट्री है और वो कोयला ड्राइवर है। बिहार का कोरोना वायरस अपडेट। भदोही के नेशनल कॉलेज शेल्टर होम में ठहरे बिहार के 18 वर्षीय कटिहार निवासी युवक कोरोना पॉजिटिव होने की जानकारी मिलने के बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया। जानकारी होने के बाद एहतियात कदम उठाते हुए प्रशासन ने नेशनल कैंपस को सैनिटाइज किया। जिस कमरे में कोरोना पीड़ित युवक ठहरा था उसे खाली करा दिया गया है। वहीं कैंपस में ठहरे 133 बिहारी मजदूरों के साथ कम्युनिटी किचन में कार्यरत और देखरेख करने वाले राजस्व व कर्मचारियों सहित सुरक्षा कर्मियों की जांच कराने की तैयारी चल रही है।
पिछले 24 घंटे में बिहार में चार नए मामले आए हैं। सिवान में अब तक 29 मामले, जिसमें रिकवरी के मामले चार हैं। सारण में अब तक एक मामला है। बिहार के 11 जिले कोविड 19 से प्रभावित हैं। बिहार में कोरोना मरीजों की संख्या काफ़ी कम है। विश्व की तुलना में 15 प्रतिशत अधिक ठीक हो रहे हैं बिहार में कोरोना के मरीज। कोरोना वायरस की संदिग्ध बहत्तर वर्षीय महिला PMCH Patna medical college hospital से भाग गई हैं। सिवान की निवासी संदिग्ध महिला की रिपोर्ट आनी अभी बाकी है। कोरोना से जंग के बीच बिहार के गोपालगंज से एक अच्छी खबर, जहां कोरोना के दो पॉजिटिव मरीजों ने मौत को मात देकर नई जिंदगी पाई है। उनकी रिपोर्ट निगेटिव आई है। बिहार कोरोना अपडेट और Jharkhand Covid 19 अपडेट में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। कोई गलती हो तो माफ़ करें। हाथों को ज़रूर साफ करें, घरों से कम निकलें, वो सबों के लिए अच्छा।